Hello good evening Mahadev. Guys कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब अच्छे हैं। तो मैं सुबह से एक न्यूज़ देख रही हूँ गाइस वो न्यूज़ ये है कि मोदी जी के खिलाफ, बीजेपी के खिलाफ, योगी जी के खिलाफ ये जो धरना प्रदर्शन हो रहा है, मुझे एक बात नहीं समझ में आ रही है कि अदर, मैं सारे कास्ट कास्ट से कोई लेना देना नहीं है, बट मुझे एक बात नहीं समझ में आ रही है कि जिसके लिए आ, हमारे देश के सीएम पीएम जो काम कर रहे हैं उन उनके खिलाफ लोग इतना मतलब ये सब नाटक नौटंकी क्यों और वही तभी करते हैं जब इलेक्शन पास आता है। तो इससे दस साल पहले कुछ नहीं किसी ने उखाड़ पाया और अभी भी नहीं उखाड़ पाएँगे। जब राम मंदिर जो आज से मैं तो कहती हूँ मेरा धीरे धीरे थर्टी होने वाला है एज मैं जब से होश संभाला मैं तब से राम मंदिर की विवाद सुनती चली आ रही हूँ सुनती चली आ रही हूँ। किसी भी शासन प्रशासन किसी भी पब्लिक जनता में कितना इतना दम नहीं हुआ कि राम मंदिर कोई बनवा पाए उसका निर्माण कर पाए। जो हमारे देवता थे वो पता नहीं सदियों से ऐसे ही बाहर ठंडी गर्मी बरसात में ऐसे थे। और जब राम मंदिर इन्होंने बनवाया तब किसी पब्लिक ने धरना प्रदर्शन नहीं किया, किसी ने कुछ नहीं किया, किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया कि अरे मोदी जी ने तो इतना बड़ा काम कर दिया, इस पे कोई धरना प्रदर्शन नहीं हुआ। जब वो कोई अच्छा ड्राइवर के लिए ये नहीं वो बोल रहे हैं कि अगर जब आप ऐसा गलती करोगे ही नहीं तो क्या ज़बरदस्ती आपको पकड़ के जेल में थोड़ी डाल दिया जाएगा, ज़बरदस्ती आपसे दस लाख थोड़ी ले लिया लिया जाएगा। और वो सिर्फ ड्राइवर के लिए तो नहीं ये निकला है ना, तो बहुत लोगों चीज़ पे निकला है। तो मतलब कि जब और कह रहे हैं बाईस करोड़ है, फलाना है, ढिकाना, तो ऐसे तो भैया हमारे देश में हर एक स्टाफ, हर एक अधिकारी, हर एक पब्लिक अपने अपने एक पोजीशन पे है और बाईस बाईस करोड़ से ज़्यादा है, लाख से बाईस बाईस लाख से ज़्यादा है। तो तो मतलब वो इस इसके हिसाब से कि जुर्म जुर्म पा, पापी पाप करता रहे, क्राइम होती रहे और सरकार ऐसे हाथ पे हाथ रख के बैठे नहीं करने दो क्योंकि ये बाईस लाख है, तेईस लाख है, चौबीस लाख है, धरना प्रदर्शन पे उतर जाएँगे, ये हो जाएँगे, वो हो जाएँगे। भैया मेरा कहना ये है जब आप पाप करोगे ही नहीं तो पापी कैसे कहलाओगे? आप एक्सीडेंट करोगे ही नहीं तो जेल में कैसे जाओगे, दस लाख कैसे दोगे? तो ये सब चोचलेबाजी ना ही करें आप लोग, ठीक है। और ये सबके लिए है। ऐसे आँखों का देखा बता रही हूँ मैं कि ड्राइवर ऐसे नशे में धुंध रहते हैं, बूढ़े बूढ़े लोग को रोड पे ठोक के चले जा रहे हैं, वो वहीं तड़प के मर जा रहे हैं, वो खुद भाग जा रहे हैं ना। तो ये तो बहुत ही अच्छा किया उन्होंने और ऐसे ही करते रहें, तुम्हारे वोट देने से वो नहीं जीत जाएँगे, ठीक है। वो जिनको देना है वो देंगे ही देंगे। मैं तो ये कहती हूँ, मेरा पूरे हिंदुस्तान की लड़कियों और औरतों से ये हाथ जोड़ के निवेदन है कि मोदी जी को आप सब वोट इसलिए नहीं दीजिए कि वो ये सब कर रहे हैं, इसलिए दीजिए, आप उनको वोट दीजिए जो जिनकी जहाँ आपको लगे कि हाँ न्याय अन्याय का वो फैसला कर पाएँगे, वो आपके साथ सही कर पाएँगे तो मैं कहूँगी आप ऐसी सरकार बनाइए। और भैया बीजेपी जिंदाबाद है, था और रहेगा भैया। हम तो पैदाइशी भाजपाई हैं और हम वोट उसी, उन्हीं को देंगे। क्यों? क्योंकि विपरीत बुद्धि विनाश काल है, ठीक है? तो जिनका विनाश होना रहता वो यही सब करते हैं, जो धरना प्रदर्शन फलाना ढिकाना ढिमकाना। अरे भैया जब आप गलती करोगे नहीं तो फिर आप जाओगे कैसे? और मैं तो कहती हूँ कि ये सब करने से बीजेपी नहीं हारेगी और जिनके साथ राम जी स्वयं होंगे, महादेव स्वयं होंगे, तो उनका कोई कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा, क्योंकि यही सब चीज़ें देख देख के हमारे देश में क्राइम बढ़ता जा रहा है। अगर ना करें तो मोदी जी नहीं कर रहे हैं, योगी जी नहीं कर रहे हैं, अगर करें तो भैया धरना प्रदर्शन हो रहा है, ठीक है? तो ये सब चीज़ें ना ही करें, अपना माइंड लगा के सोचिए, जब आप पाप करेंगे नहीं तो आपको पापी लोग कैसे बोलेंगे, ठीक है? तो ये सब चीज़ें ना ही करें आप लोग तो बहुत अच्छा होगा। और जाइए, बाईस तारीख को राम जी का आगमन है, वहाँ सब लोग कमाना धमाना पाप पुण्य बहुत हो गया, कुछ दिन वहाँ सब लोग वो करिए और चुपचाप 2024 में मोदी जी को मोहर लगा के भारी मतों से जिताइए भैया, हम तो यही बोलेंगे, ठीक है। और जितने भी कायर, जितने भी क्राइम करने वाले हैं उनको हम तो कहेंगे और कड़ी सी कड़ी चीज़ें वो निकाल दें, ताकि हमारे देश से ना, देश में ना क्राइम ही ख़त्म हो जाइए। और ये सब करने से कुछ मोदी योगी का उखड़ेगा ना, बीजेपी का कुछ उखड़ेगा, ठीक है। तो गुड नाइट सबको, और ये सब फालतू के चोचलेबाजी तो ना ही करें।